नमस्कर लक्ष्मी खाना खजाना में आपका स्वागत हैं आज हम बना रहे हैं मूली का इस्पिसल चाजार जो कि इंस्टेंट है फटाफर से बनके फटाफर से खा सकते हैं आज हम बनाएंगे मूली का इंस्टेंट अचार जो कि आप बना के हत्वादी खा सकते हो एक घंडे में और खाने में भी बहुत अच्छा लगता है इसलिए लिए हमने दो मूली और इनके साइट से हमने छिल लिया है ताकि कच्रा आ नहीं आए और साथ ने लिए हमने साथ से आठ हरी मिर्ची जो कि थोड़ी सी तीखी है जो अचार को टेस्ट जादा देगी हमने मूली और मिर्ची को कट कर लिया है अब पंखे के नीचे रख दे दे है मूली और मिर्ची हमारी थोड़ी सी ड्राई देशी हो गई है अब हम इसका बना हमने दो समच तेल एड़ गर दिया हैं केश को रहेंगे लो मीडियम पे तेल गरम हो गया है अब डालेंग इसमें आदा समच जीरा आदा समच साबक सौफ वन थर समच कलोंजी और वन थर समच मेथी दाना गेश को लो पे रखेंगे अब हम इसमें डालेंगे वन थर समच हीम और अब हम इसमें डालेंगे वन थर समच हल्दी पाउडर और इनको एड़ कर देंगे इसमें इनको मिक्स कर लेते हैं इसमें डालेंगे हम एक समच कस्मीरी लाल मिर्ची क्योंकि यह नॉर्मल मिर्ची नहीं डालेंगे हमें कलर से ही है मिर्ची के तिखा बन तो हरी मिर्ची से आने मला है एक समच डालेंगे पीशी हुई पीली राई तेदी आपके पास पीली राई नहीं हो तो आप काली राई विदे की इसके डाल सकते हो एक समच डालेंगे हम इसमें पीशी हुई शौफ इसमें तेल ज्यादा तेल डालना है नहाना मसाले ज्यादा डालना है पर खाने में इतना तेस्टी बनता है आप एक बार बना के देखिए बहुत अच्छा लगता है अब हम इसमें डालेंगे स्वाधनों सार नमक इसे आप बाहर पांस से छे दिन बाहर रख सकते हैं और ज्यादा दिन खाना हो तो आप इसको फ्रीजने इस्टोर करके भी रख सकते हों यह मैने भर चल जाता है इस्टोर क्या हुआ और बाहर रखके आपको खाना हो तो आप इसमें तेल थोड़ा ज्यादा डालें अब हम इसमें डालेंगे आदर समच हम चुरूप गए और अच्छी तरसे उनको मिक्स कर देते हैं अब नाचार बनके रेडी अभी भी खा सकते हैं यह दो घंडे बाद भी खा सकते हैं और चाओ तो आप एक विक तक खा सकते हो जिसको करदे जिब्बन थंडा होने के बाद इसको काच के जार में भरेंगे यह हैं अब आप इसको घंडा होने बाद इसको काच के जार में इस्ट எ सकते हों देखिए कितना अच्छा अच्छा बनाएं प्राल भी इतना अच्छा है कवा अब हमारे वीडियो पसे न आए आ करें यह सब्सक्राइब करें जो नहीं हैं वो सब्सक्राइब करें ताकर आगे का नोटिकंट इसान उनको मिलता रही है